हेलो गाइज कैसे हैं आप सब मैं हूँ आपका मेंट और जुन्दुवा आपका मेरे चैनल एंसी आटी मैथ गुरूप पर स्वागत हैं तो आज हम स्टार्ट करेंगे कोडिनेशन से यानि की मिनिंग ओफ कोडिनेशन तो सबसे पहले आप बताएं कि आपको क्या लगता है कि कोडिनेशन का क्या मतलब होना चायそうですね कोडिनेशन शाय famili होता है यह सएसी है तालब आल का क्या है मतलब हुआ तो यहां एक साथ लेकर चलना है इस तरह संपbn इसका सिस्टम क्या होगा एक जितने भी लोग होती है उनको差不多 या कोई किस monster ओर सhouता है जिसक्राइक शौट होती है कि कैसे क्या करना है तो ने यहां आपके सोच अलगलग है लेकिन सब को एक साथ लेकर चलना है तो वो क्या होगा और इन कि इस इफर्ट्स यानिकि क्या होगा जभी हमें गृुप गर आपको दिखे चेह थोगी कोडिनेशन की यानिकि अगर कि दो तीन-चार लोग हैं तो उनके क्या होना चाहिए सबसे पहले कोडिनेशन हों चाहता है कि वह एक साथ काम कर पाएं अगर उन सब के बीच में कोडिनेशन नहीं होगा सारे एक साथ नहीं सोचेंगे तो उनका क्या होगा कोई एक काम को दो बर करेगा कोई तीन बर करेगा कोई कहेगा यह करना है कोई कहेगा यह नहीं करना इस तरह से नेक्स्ट क्या है, कोडिनेशन एंश्योर यूनिटी ओफ एक्षन, तो यूनिटी ओफ एक्षन, यानि की एक साथ का सोचन, यूनिटी मतलब एक अठा, यानि की एक और एक्षन, यानि की एक एक्षन करना, यूनिटी ओफ एक्षन, यानि की कोडिनेशन में क्या होता है, क्य create करते हैं क्या create करेगा unity in action याई की unity create करेगा उनके actions में सबकी action अलग लग है सबकी source सबके काम करने का तरीका अलग लग है लेकि उन्हें जो काम करना है वो किसके लिए करना है organization के लिए करना है तो उनके बीच में coordination बिठाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तो इसी तरह से next है coordination is a continuous process तो coordination क्या है continuous process है यानि की coordination यह नहीं कि आज हमने सब लोगों की वीच में coordinate कर दिया भई तुमने इस तरह से काम करना था मिल के काम करना था तो तुम्हारा काम अच्छा होगा तुन्होंने आज coordinate किया उन्होंने का काम अच्छा हुआ लेकिन यह नहीं कि कल भी उनका काम अच्छा होगा तो जब तक उनका काम अच्छा नहीं होगा यानि कि तब तक उनका कोडिनेशन चलता रहेगा आपने पढ़ा भी होगा पहले कि coordination जो है हर एक function में use होता है सर function क्या होते है मैं आपको पिछली वीडियो में बताया था मेनेजमेंट का जब हम मिनिंग कर रहे थे उसमें मैं आप उपता था कि planning, organizing, staffing, directing, controlling सब जो है यह function है इनके तो coordination भी इन्हीं के साथ है यानि कि बिना इन process के coordination जो है नहीं हो सकता तो coordination हर एक process में लगता है इसी तरह से coordination क्या हो जाएगा continuous process हो जाएगा यानि कि लगातार चलने वाला एक process इसी तरह से next क्या है coordination is an all pervasive function से यहाँ पर all pervasive का क्या मतलब हैसा जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है universal activity यानि कि कोड बिजनस और non-business वैसे यहाँ पर आप समझिए all pervasive function का क्या मतलब होगा कि business और non-business यानि कि दोनों तरह के जो business है यानि कि business और non-business इन दोनों जगहाओं पर क्या जरूरी है छुद्ध कोडिनेशन जरूरी है without कोडिनेशन ना business रन कर पाएगा ना घर काम पाएगा यानि कि गर में भी यानिके एक हाउस में अगर कोडिनेशन सही नहीं होगा तो महां पे भी काम सहीसी नहीं हो पाएगा student अगर student कोडिनेट नहीं कर पाएगा टीचर से अपने सब्जेक्ट से तो वह भी काम नहीं कर पाएगा यानि की बिजनस और नौन बिजनस दोनों के एक्जैंपल मैंने आपको बताए इस तरह से दोनों में बहुत ज़्यादा जरूरी होता है है कोडिनेशन इसी तरह से नेक्स्ट का है कोडिनेशन इस 대한 जतने भी पर्सन है उनमें कोडिनेशन बना रहे ताकि औरी अछे से कर पाए कोडिनेशन इस डेलिब्रेट फंक्शन सर्ट डेलिब्रेट का क्या मतलब सर्कॉडिनेशन जो है जान बुझकर किया जाता यह नहीं कि गल्ति से हो जाएगा आपने को सोच समझकर लोगों के बीच में तालमिल बिठाना यहन कि बीच में कोडिनेशन किस तरह से एक को motivate करें कि वो coordinate कर पाए दूसरे person से तो इस तरह से यह function जान बुझ कर किया जाता है अपने आपसे नहीं होगा coordination कभी भी अपने आपसे नहीं होता हमको सोच समझ कर step उठाना पड़ता है coordination के लिए तो coordination क्या होगा coordination is a deliberate function इस तरह से next क्या है देखिए coordination is the essence of management यानि कि इसका क्या मतलब होगा इस लेन का बहुत ज़्यादव important है इसको ध्यान समझना कि coordination जो है जुरूरी है बहुत ज़्यादव जुरूरी है किस में management में सर management में जैसे कि मैंना फंक्शन तरह उन पाच्चों फंक्शन में जुरूरी हो देखिए नीचे लिखा भी है मैंने as per modern management expert coordination is not a separate function coordination क्या है separate function नहीं है किसका of management but it is the essence of management बट यह management के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तो इसी यह नहीं कहेंगे कि planning organizing staffing directing controlling के साथ हम coordination भी जोड़ दें नहीं planning के अंदर भी coordination है organization के अंदर भी coordination staffing के अंदर भी coordination directing के जूरत पढ़ती है यानि कि जब भी कोई भी function जो हम यूज कर रहे होंगे plan कर रहे होंगे किसी organization बना रहे होंगे staffing कर रहे होंगे direct कर रहे होंगे या control कर रहे होंगे इन सब में coordination की जो है बहुत ज़्यादा जूरूरत होती है without coordination इनका कोई भी जो है एक definition भी है कर लेते हैं खुंटस की definition है को कोडिनेशन इस दा सेंस ओफ मेनेजमेंट जैसे के बहुत ज़्यादा जूरूरी है management के लिए ताकि जो है लोगों में जो हम क्या कर पाए harmony establish कर पाएं यानि कि एक साथ उनको चला पाएं हर एक individual के efforts जो है उसमें लगा पाएं यानि कि यह नहीं कि जब भी हमें अगर गोल पूरा करना है तो एक परसन अकेला गोल पूरा नहीं कर पाता उसके साथ भूच से लोग होते हैं जो उसकी help कर रहे होते हैं तो उनकी help करना ही क्या कहलाएगा कोडिनेशन इसी तरह से जैसे कि मैंने आपको बताया कि कोडिनेशन क्या है प्रोसेस है और प्रोसेस कैसे बताया था मैंने आपको कि एक के बाद एक step होते रहते हैं जैसे कि पहले planning फिर organizing staffing directing controlling इस तरह से जो मैंने आपको दिखाया सरकल में यह पांचों फंक्शन है और इन सब में क्या जुरूरी है कोडिनेशन क्या जुरूरी है कोडिनेशन तो इसलिए हैं पर यह डियाग्राम मैंने आपको दिखाया है कि इन सभी functions में कोडिनेशन की बहुत ज्यादा जूरत पड़ती है तो मैंने जैसे कि आपको एक characteristics में पताया कि coordination जो हर एक level पे जुरूरी ह है तो coordination is needed at all level of management sir कौन-कौन से level थे जैसे कि मैंने पुप लेवल मिडल लेवल लोर लेवल इन तीनों लेवल्स पे क्या होगा देखे टोप मिडल लोर इन सब में क्या है coordination है कोडिनेशन होगा तभी जो है smoothly run कर पाएगी क्या organization without coordination smoothly run भी नहीं कर पाएगी हम profit भी नहीं कमा पाएगे ओगर organization का जो भी motive है वो complete नहीं हो पाएगा तो coordination में सबसे ज़्यादा जरूरी है इसे तरस देखे लिखा भी है the work at every level of management is performed by group of people that is why coordination is required at all level to complete the work successfully तो जैसे कि यहाँ पर मैंने आपको लिखके भी दिखाया है कि जो भी work कर रहे होंगे जिस भी level पर management अपना work कर रही है उसको coordination ज़्यादा चाहिए क्यों हो कि वहाँ पर group of people है इसलिए उसको वहाँ पर coordination की जूरत पड़ेगी अगर coordination की जूरत कब नहीं पड़ेगी जब single person होगा तो उसको coordinate करने की जूरत नहीं है उसको पते है कि मैंने कल्लेने काम करना है तो मैं सही से करलू गल्त ना करूँ अगर दो लोग होंगे तो उसको काम नहों मेरा काम हो जाए तो मेरे को शाबाश ही मिलेगी नहीं तो organization क्या चाहेगी कि भाई सारे मिलकर काम करें ताकि सबको जो है उनका सारा समान मिल पाए यानका जो है जो है जो उनका कोडिनेशन की क्या करें हम इंपोर्टेंस तो सबसे पहली इंपोर्टेंस क्या है देखिए यहां पर यह साइज ओफ और गनाजेशन तो सबस्क्राइब कर लें ताकि आपको नए नहीं वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए वीडियो अच्छी लग रही हो त तो नेक्स्ट में अपले था साइसाइज ओफ और गनाजेशन में इसका क्या मतलब है सइस ओफदर new warm n इसमें importance क्या होगी आपको क्या लगते है size से क्या पता चल रहा है कि और पहले क्या होता था कि organization का size छोटा होता था यानि कि उसमें कम लोग होते थे तो coordination कितने ज्यादा जूरत नहीं पड़ती थी लेकिन पड़ती थी लेकिन अब क्या है अब तो बहुत बड़ी organization है उसमें बहुत से क्रोड़ों क्रोड़ों लोग काम कर रहे होते हैं कोई ऐसी भी और्गनेशन जिसमें लाख दो लाख वरकर अराम से होती हैं तो उनमें एक क्यां करना है जब लोगों कहेंगे कि तुमने ये काम करना है को डिजिकर सेक्षा कोड़ीनेशन किस्पर दीपेंड कर गया यह मंनलब बिजनस का जो साइज़ों का जो साइज होगा उसके मैं जैसे एक लोग अलग सियात κι होगा तो इस्लिए उनका क्या चाहिए क्यों प्रोफिट मॉट्डिव इसलिए उन्होंने क्या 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 देखिए मैं लाइन बताता हूं देर मेबी क्लैश ओफ इंटरस्ट अमंग दा वेरियस डिपार्टमेंट इन दा ओर्गनाजेशन तो यहां से आपको क्या बजलता है कि और अगनाजेशन में जितने भी डिफरेंट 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 डिपार्टमेंट होते हैं सब्सक पर्टमेंट बताथ التर्ट करने पर को प्रोडक्षय करिंए तरह चलbt करें उनके मिच में लड़ाइज धलता लोकुन हो तक कि यह चाहिए कि अगर जैसे कि मैंने आपको उपताया कि जैसे सेल्स वाले ज्यादा सेल करेंगे तो उनको क्या मिलेगा प्रोफिट ज्यादा मिलेगा प्रोडक्शन वाले चाहेंगे कि हमें पैसा ज्यादा मिलना चाहिए ऐसे फाइनाइंस वाले प्रचेस वाले कहेंगे कि हमें ज्यादा मिला है श्राहिए तो हमें ज्यादा पैसा मिलना चाहिए इस तरह से उनके बीच्रें किया किया यह मैंगेak लेकिन सबको लेकर एक साथ सद चलना क्या है कोडिनेशन है में इस तरह से इसमें स्पेशलाइजेशन इसमें स्पेशलेशन कीसे जाएगा वो मताताओं अगर दुढरम कर दिया तो हम हमने यह यह करना है तो इन दौन Can Come Kira दो Он दोनों में लग- Candle इन में आ गया है कि इसी तरह से नेक्स्ट देखिए इंटल्ड डिपेंडेंट्स ओफ्डिफ्रेंट प्रोसेसर तो यहां पर क्या मतलब हुआ इंटर्डिपेंडेंट्स जैसे कि इंटर्डीपेंडेंट्स अगर इसे काम नहीं किया तो मैं कैसे कर पायोंगा इस तरह से वह गया लेकिन बात करें वैसे इसको कहा जाए कि आपको डेली की 1000 यूनिट सेल करनी है वो सेल कब कर पाएगा जब प्रोडक्शन त्यार होगा प्रोडक्ट उसको पास होगा अगर प्रोडक्शन वाले प्रोडक्शन जो है नहीं करेंगे तो इसी तरह से प्रोडक्शन वाला क्या करेंगा फाइनांस मैनेजर ने मेरे को पैसे नहीं दिये तो मैं कहां से समान खुरिद है तो इन सब को साथ में लेकर चलना ही कोडिनेशन है तो यहां पर हम कह सकते हैं कि एक दूसरे पर यह डिपेंड रहते हैं लेकिन इनका जो काम है वो अलग अल उटर्शिक्स वो सब की है तो अगले के टौपिक अगला टौपिक अगले वीडियो में तब तक के लिए bye bye अगर आपको वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें दोस्तों को शेर करें अगर आप हमारे चानल पर नए हैं चनल को सबस्क्राइब कर लें ताकि आप